ये प्रकरण थाना थर्वई जिला प्रयाग राज का है इसमें आज सुबा करीब साड़े पांच बजे पुलिस को सूचना मिली थी कि एक घर में करीब चार पांच लोग मुरे तवस्था में हैं ये सुचना पर ततकाल पुलिस टीमें फिल्ड एउनिट डॉग स्क्वाइड आला अधिकारी सम्मौके पर पहुंचें मैं स्वयं भी मौके पहुंचा हूं यहां पर पाया गया कि इस घर के मुखिया जो हैं राजकुमार राजकुमार की पतनी राजकुमार की बहु और उनक की सल्वत हैं यहां पर भी जीवित रहां में सी प्रकार से श्य लोग का यह जो हें रात में सो रहते चोरद के पाउ Mitch lub लोगम यह निए प्लिस उसको सभाल रही है और आगे की kारवाई कर रही है मौका मुएना जब किया गया तो यह पाया गया कि घर के एक बेडरूम में घर के बेडरूम में आग भी लगी हुई थी जिसको दमकल के द्वारा बुझाया गया अभी सफुराल पक्ष वाले जो उसमें मृत्का है सविता सफुराल पक्ष वाले और इनके घर के पक गई हैं साथों टीमों को अलग-अलग काम दिये गए हैं फील्ड यूनिट और डॉग स्क्वाइड ने भी सबूत इकठे कर लिए हैं बॉडी का पोस्ट मार्टम के बाद भी तमाम चीज़ें निकल के सामने आएंगी कि मृत्यू कैसे कारिद की गई जो भी उनके साथ हुआ वो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी जो भी तहरीर मिलेगी उसके आधार पे और अन्य साक्षों के आधार पे इसवे कड़ी कारवाई की जाएगी किसी भी दोशी को कतवी बख्षा नहीं जाएगी किस तरह नहीं चोटों को देख के लग रहा है कि डंडे की चोटे हैं लेकिन पोस्टमार्टम में वो चीज़ क्लियर हो जाएं इसका पोस्टमार्टम की बाद धी कुछ कनफरमेशन करा जा सकते हैं पैनल से को स्वेद्स मार्टम कराएंगे वीडियोग्राफी में कराएंगे ताकि कोई सबूद छूटे नहीं और पूरी प्रक्रिया पार दर् कर दो कर दो